Hey guys, welcome back to Mr. Vyas और आज के इस वीडियो में बात करने वाला है WordPress की वो थीम्स जो as in beginner और चाहे आपकी किसी भी टाइप की साइट सो आप उसमें यहां पे lightweight, एक properly optimized और AdSense Approval के लाए किसी कौन से थीम है जो आप इंस्टाल कर सकते हैं उनका free plants as well as premium plants क्या क्या है यह सारे चीज़ा आज मैं इस वीडियो के अंदर इसकस करने वाला हूँ आप में से जितने लोगों की queries थी और बहुत लाइंग लॉंग पूच रहे हैं कि वर्डप्रस के अंदर हमें कौन से थीम यूस करनी चाहिए तो आज इस वीडियो के अंदर हम doubts clear करेंगे जहां पर मैं तीन theme के बारे में बताऊंगा जिसको मैं personally test कर चुका हूँ, use कर चुका हूँ and that is good to go themes है और बहुत ही अच्छी themes है तो कौन-कौन से है, कैसे उनको buy करना है, सारी चीज़ा में आपर discuss करने वाले हैं लेकिन अगर आप blogger में platform, blogger पे अगर कर रहे हैं blogging तो उसके लिए मैंने एक अल्यडे detail में customization theme, customization का वीडियो बनाया जापे colored minima 3 की बात की थी तो अगर आपने वो miss किया, i button में link है या फिल link में description में दे दूँगा उसको जाके check कर सकते हैं अगर आप हमारे चानल पे नए हैं और सीखना चाहते हैं blogging से related unlimited information so without wasting time channel को subscribe कीजिए, वीडियो को like कीजिए और comment करके अपने opinion बताना मद बूलिएगा चले हैं चलते हैं desktop की screen पे और करते हैं detail में discussions okay guys so हम लोग आ चुके desktop की screen पे और यहां पे हम discuss करने वाले हैं one by one सारी की सारी themes के बारे में और साती साथ last at the end में जाकर कम कुछ bonus tips के बारे में discuss करेंगे कि अगर किसे website के आपको theme identify करनी हो तो आप कैसे कर सकते हैं okay so बने लिएगा अंतर तक कि आपको सारी के सारी detail मिले इसे list करने हैं जैसा आप desktop पे देख पा रहा है जो एक primary choice होता है किसी एक beginner का होना चाहिए या फिर बड़ी-बड़ी sites देखते हैं तो mostly मैं जो theme आपको suggest करने वाला हूं वो उसी पे based होती है तो सबसे पहले इस list में आता है OceanWP और यह theme का free version आप definitely यहां से download कर सकते हैं या फिर आपका जो WordPress है उसके free library में भी आपको OceanWP का free version मिल जाएगा उसको आप use कर सकते हैं और यह theme को मैंने use किया बहुत ही light version का theme है quickly I mean आपकी side से होती है वो इतनी speed से घुमती है कि आपको पता भी दिने लगते हैं चोड़ा सा scroll दबाओ पूरा up to down हो जाता है तो यह बहुत ही light version theme है लेकिन इस theme का मेरा जो आपको कहने का मतलब यह है कि use this theme only if you are making any e-commerce side यह specially theme design की गई है e-commerce को ध्यान में रख करके तो अगर आपकी shopping की साइट से इस type का अगर आपको वेबसाइट बिल कर रहे है तो आप definitely OceanWP के साथ में जाएगा इसके free version जो आप use कर सकते हैं लेकिन उसमें limitations होती है और मैं आपको बता हूँ यह WordPress के जितने में themes होती है जो भी companies है जैसे कि यह OceanWP की है तो OceanWP क्या करता है कि जो free versions होता है उसमें आप उसके basic feature को use कर सकते है अगर आपको इसके pro feature को use करना है जैसे कि आपको home page को customize करना या और यहां पर देख सकते है actually okay ठीक है तो यह तो सारे के सारे नीचे आपको देख रहे हैं यह सारे के सारे extensions आपको इसके paid bundle में मिलेंगे जैसा कि sticky header लगाना है आपको ऐसा कि header चिपका रहा है जब भी आपका page scroll हो तो यह free feature में आएगा रहाई आपकी screen को full में आपको use करना ह या फिर दूसरी Instagram है या pop-up logins है जितने भी है इसके core extension इसका bundle होता है और इस bundle की जो price होती है आप देख सकते है around $129 आपके 25 sites पे आप इनके license को use कर सकते हो साथ में आपको कुछ free demos भी मिलते हैं तो यह इसका pricing plan है अगर आप जाना चाहें तो उसके तो जा सकते हैं लेकिन म affiliate marketing के लिए जहां पर shop type का अगर आपको create करना है तो ocean WP के साथ जाए this is one of the best choice यह तो होगी इसके बाद ऑगे अभी हम चलते हैं कुछ demos देखते हैं अगर आपको देखना है कि साइट किस तरीके से मतलब कि आपको किस तरीके सामा दिखाई देगा तो यहां पर देख लेते ह अगर किसको definitely देख सकते है अधर्वास इंका जो core extension का bundle देता है तो आपको 13 free demos मिलते है और 60 pro demos मिलते है मतलब इसका अगर free version लेता है तो आपको 13 free demos मिलेंगे साथी साथ इसके यह जो पेड़ आप जो extension का bundle रहे तो आपके 60 ऑल्री कस्टमाइज बंडल मिलेंगे जिसको जिसको आपको इंपोर्ट करना है वो सारे feature आपकी साइट पर आ जाएंगे तो जैसे कि अगर मुझे यह वाला डेमो चेक करना है तो मैंने इसको जैसे ऑपन किय तो आप देख सकते हैं इस तरीके साथ की साइट का already existing look आपको मिलेगा आपको क्या करना है पस इसके वर्ड वर्स जो है आपकी साइट की साफ सो change करना है और आपकी साइट अप एक्टिवन रनिंग हो जाएगी तो यह है पहला OceanWP आपको यूज कर सकते हैं डेमो इस तरीक स्टोर के लिए तो आप चेक कर सकते हैं के features क्या क्या है कैसे करता है और especially compatible है wordpress के लिए और हाँ इसको और अच्छे साब कस्टमाइज कर सकते हैं वह मैं at the end बताऊंगा जिसको आपन बोलते page builder होता और साथी साथ कुछ और balance bonus tips पर हम discuss करेंगे यह तो पहला part आगया कि exactly यूज करना है अगर आपकी WooCommerce के साइड हो ठीक है इसके बाद जो second best option होता है जो speed के नाम पे perfect है जो एक blogging के लिए perfect है जो most of the bloggers को use करते है and that has amazing feature तो वो है astra I hope कि आप में से बहुं सारा लोग astra सावेर है और ये भी free version आपके wordpress के dashboard के अदर available है simply जाहिए customization के अंदर sorry appearance के अंदर और वहांस एक नया theme astra type कीजिए आपका automatic download हो जाएगा और इस theme को भी आप अच्छे से customize कर सकते हैं लेकिन ये सारी जो wordpress पर build themes होती है अगर आपने मेरा पोस्ट बड़ा मेना बताया थे कि मुझे जीपी लाइसेंस के अंदर होती है तो ये किसी product को ऐसे sell नही template देरे हैं जैसे आप starter site को click करता है तो इनके ready to import options मिलते हैं मतलब कैसा था template इसको सिधा import करो आपकी site पर live दिख जाता है तो ये देख सकते हैं आपके इस तरह के existing templates हैं और मेरी जो site है actually उस site पे मैंने आपसे मैंने वहां पे अस्तरा का version यूजिन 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 कर सकते हैं blocks click करते हैं जैसे हम blocks click करता है तो automatically blogging से related इनके पास जो भी templates होंगे वह आपको दिख जाएंगे तो मैं बताता हूं मैंने exactly template जो use किया है वो कौनसा ओला template है तो मैं इसको load more करता हूं तो यह सारे blogging के लिए इनके inbuilt templates हैं I think यही है okay yes this is the one I have used so मैं बताता हूं कि exactly किस तरह से देखता है तो आपको simply इनके template को import कर सकते हैं और यह भी one of the best अगर अगर आप ब्लॉक बनाना चाहते हैं तो सबसे primary आपकी choice हो सकती है वह अस्तरा के अंदर आप definitely जा सकते हैं और यह बहुत ही light weight themes है और one of the most popular theme बहुत सारा लोग इसको use करत है देख सकते हैं यह इसका एक लूक है जो inbuilt template है आपके जो recent post यह पर दिखेंगे और यह जो भी है इसका front page है तो automatically आप इस तरह के सापकी साइट को customize कर सकते हैं और यह भी बहुत light weight theme है आप देख सकते हैं इतना movement quickly है तो इससे आपकी site की loading speed बढ़ जाते क्योंकि most people का मामल में जाते हैं तो pricing plan के अंदर इनके पास annual और lifetime वाले प्लान है तो annual के अंदर आप Astra का pro version एक site के लिए सकता है इसके सारे के सारे pro features मिलते हैं और इसके अंदर आपको charge देना पड़ता है $59 but that is worth it right और इसका भी प्रॉसेस है अगर आप इसके pro versions को use करते हैं तो इसके बहुत स unlimited ऐसा अच्छा-च्छा-च्छा features है जो आपको इसके pro version के अंदर बेलेंगे और इसको scroll down करेंगे तो आप देख सकते हैं वूप commerce के लिए आपकी site को ready कर सकते हैं coloring करना है आपके बहुत सारे fonts को mobile के लिए अलग से header design करना है अगर आपका जो sticky header है वो transparent रखना है या फिर header or footer के option के अंदर changes करना है तो इस सारे changes अलग-अलग color हो गया background हो गया तो ये सारे के सारे as an extension आपको दिया जाता है इसके अंदर तो क्या होता है इसका free version आप directly download लेगे लेकिन इसको properly ज्यादा कस्टमाईज करना है उसमें ज्यादा features एड करना है तो आप जा सकते हैं इसके bundle plan के साथ में और 59 डॉलर इस तूगड लाग एक साइट पर जाना लोग-इन करना वो बाय करना वहां से जो आपको extensions मिलेंगे वो extensions सारे-क-सार इदर import कर देना एक तरीका या फिर आपको जो license की मिलती है उस license की को जाकर के वहां पर एड कीजिए तो जितने भी extensions यह दिखा रहा है वो सारे enable हो सकते सारे activate हो जाएंगे और आप इनको यूज कर सकते हैं तो that is one of my best choice अगर आप कोई blog क्रीट करना चाहते तो go with astra बहुत सारी साइट से ज यह तो हो गया second वाला part अभी जो next वाली जो theme है जो कि अभी में नई website जो मेरी build होने वाली जिसके में बता रहा था mrwest.com तो exactly मैं उस पर यह theme यूज करने वाला हूँ क्योंकि यह इसमें ज्यादा ज्ञजट वाला काम ने और easily customized भी हो जाती है theme तो guys वो जो theme है वो है generate price और आपने इसके बार में बहुत कुछ सुना हुआ तो यह है बहुत ही lightweight theme है और easy to customize theme है इसके अदर आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रो जना चैसा अस्तरा के case में कैसा आपको दू-चार वीडियो देखने पड़ जाएंगे कैसे उसको customize करने अगर आप इंट्रस्ट person असरा को buy किजिए then get ready तो इसके बाद हम इस पर पुरा proper customization का वीडियो बनाएंगे क्योंकि वो 30-40 मेंट का definitely होगा और यह तो बात होगी इसके बाद हम बात करते है generate press और the most popular theme है ये भी और यह बहुत ही light version theme है आप देख सकते हैं इनका जो premium plan है सबसे सस्ती और सबसे अच् तो average price के अंदर आपको अच्छा खासा feature दे सकें तो वो है generate press 49.95 इसमें बहुत सारे enhancement हो रहे है generate press के अंदर तो अगर मैं किसी को rate करूँ अगर आपके पास पैसा कम है तो आप जा सबके generate press के साथ में क्योंकि कम पैसे में आपको बहुत सारे feature देता है और one of the best lightweight theme है और आप देख सकता है इनका renewal plan में भी आपको discount मिलता है 40% का और full site का उनकी जो library उसका full access आपको 50$ में मिल जाता है और lifetime के लिए ठीक है इसका update और इसका support से आपको one year के लिए मिलेंगे लेकिन आपको चाहिए इनका support को आप renew करा सकते 40% off 40% off मनलब केतना हुआ अगर मैं करीब करीब आप निकाल हो तो हो जाता है 20-30$ के अंदर next 30$ के अंदर आपको यह theme next time renew हो जाएगी एक साल के लिए तो that is good enough अगर आप 2-3 लोग मिलके बाय करता है तो वो भी अच्छी चीज है तो आप देख सकते हैं यहां पे यह सारा का सारा है generate press one of the best site इसके जो premium features होते है मैंने simply इसक colors के साथ जा सकते हैं जो आपके font की style है उसको change कर सकते हैं और यह elements के जो features है that is one of the great अगर आप WooCommerce के साइट बनाना चाहते है तो वो जा सकते है generate press के साथ में लेकिन WooCommerce पर focus है तो सीधा चले जाए यह ocean WP पर ओके इसके साथ spacing हो गया आपका specially blog है तो blog के additional features आपको मिलते है क तो यह सारे features आपको मिलेंगे generate press के अंदर और इसका जो pricing plan तो हमने वैसे ही check कर लिए और simply plug install और मुश्किल से यह का घंटा लगेगा आप इसको properly customize कर देंगे so guys मैं suggest करता हूँ यह three themes one that is ocean WP अगर आप WooCommerce शॉपिंग की साइड है second that is Astra middle range में सबसे powerful theme है और सबसे पहली primary choice आपके वही होनी चाहिए तीसरी generate press मदलब आपको light version के theme चीज सस्ते वाला दाम के दर best best theme है generate press उसको जाए तीनों का link में description में देता हूँ that is an affiliate link और यह तीनों थीम मेरे टेस्टर है और अगर आपको नहीं पता है कि मैं ऐसा यह video बना रहा हूँ तो wait for the next upcoming upcoming जो भी मेरी site यह वहाँ पर generate press होगा और आप मैं सब बहुत सब्सक्राइब साथ मेरे दूसरी website के बारे में भी जानते हैं तो वहाँ पे अल्लेडी है अस्त्रा ओके इस पर पहला हुआ करता था ओशन डेवल पी लेकिन shopping के sites नहीं तो मैं उसको अस्त्रा में convert कर दिया तो यह मेरे tested websites है तो link definitely है description में अगर आप चा प्रामाना भी चालू कर दिया तो they are willing to scale it up to next level रहे तो उसकेस के अंदर मुझे कुछ ऐसे वीडियो बनाने पड़ेंगा जो उनके लिए helpful हो तो guys यह आप themes यूज कर सकते हैं अभी में बात करता है अगर आपको कोई sites है अगर आपको find out करना है जो कि bonus feature है तो उस case के अंदर आप कहां से पता लगा है कि यह site कौनसा theme यूज कर से क्यों क्या होता है अब यह से मैंने explain किया अगर आपको practically कोई site समझ में आते ही site का look बहुत अच्छा है चले इसका check करता है कौनसा theme है इसके अंदर उस case में आप क्या कर सकते है एक site है WP theme detector ओके बिंदास जाकर यूज क application हो रहा उसके अंदर तो अगर आपको किसे चीज या कोई ऐसा page है या कोई ऐसे website है इसका find out करना है कि वह कौनसा theme यूज करता है कौनसा plugin यूज करता है अगर ऐसा कुछ होगा तो उस case के अंदर आप आईए सीधा theme detector के अंदर WP theme detector जो है वह help करेगा आपको identify करने में कि य website किस type के theme यूज कर रही है जब तक यह load हो साथी साथ में एक चीज और बताना चाहता हूं यह जितनी भी WordPress के theme से चलिए load हो चुका है तो बता देता है तो आप देख सकते हैं यहां से आपको पता लग गया है कि यहां पर जो version यूज हो रहा है वो हैस्टिय का version है यह latest वाल version है और यह GNU license के अंडर है तो इस तरीके सापको detail मिल जाती है कि यह site case type का theme यूज कर रही है तो आप उस theme को purchase कर सकते हैं बाय कर सकते हैं in case आपको अलगता है अभी देखियो MRVS.com आरा ना that is one of the powerful site जैसा कि आपसको बड़ी-बड़ी site से compare कर सकते हैं तो इसको मैं construction में तो मुझे time लग रहा है उस site को build करना में क्योंकि बहुत सारे चीज़े उसमें जो मैं changes कर रहा हूं तो उसको मैं live जब करूंगा I will do that live in front of all of you so stay with this channel so इसलिए ब best choice है वो है add thrive architect तो यह तीन आप pH builder को आप definitely use कर सकते हैं और अगर आप इसमें detailed video जानना चाहते है तो जो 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 जानना चाहते है जाओ कि टेलीग्रम ग्रूप में चैनल पर बताओ वहां पर discussions करो मुझे messages करो यह फिर comment के अंदर डालो चैनल को subscribe करो कुछ भी करो मुस्तक message पहुचाओ तो मैं समझ जाओंगा इतने लोग कुई need है मैं उस पर video बनाऊँगा क्योंकि हम YouTube पर बात करते हैं problems और issues को को कैसे resolve किया जा आपका focus का है light version के अच्छे theme मिल जाए अगर आप हो मिल रही है तो क्यों दिमाग इतर उधर लगा रहा हो better है कि go with this and create your own that's all for today फिर मिलेंगा एकले वीडियो के अंदर तब तर के लिए जय ही जय भारत